नमस्कार दोस्तों, मैं वो एस्टो अरुना, मैं लेकर आई हूँ आपके लिए प्रोग्राम राशी चक्र, जिसमें हम बताएंगे आपकी राशियों का हाल, आपके बविश्य का हाल, क्या लोटरी लगेगी, नोकरी लगेगी, विदेश जाएंगे, वीजा लगेगा या नह ही लगेगा, संतान कब होगी, शादी कब होगी, क्या कोई नया साथी आने बला है लाइफ में, चलिए शुरू करते हैं, नया सफर मेरे साथ, यानि एस्टो अरुना के साथ, नया कारेक्रम राशी चक्र, नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एस्टो अरुना, और मैं आज लेकर आनो कन्या राशी वालों के लिए मार्च का महीना कैसा जाएगा, कन्या राशी जो कि बुद की राशी होती है, इसका स्वामी बुद जिसे हम राजकुमार की संग्या देते हैं, तो कन्या राशी वाले कुछ ऐसे सुभावफे होते हैं, कि हसना खिल खिलाना इने पसंद हो पर निकले इन्हें हमेशा सबलता प्राप्त होगी लिखने का कार्ये प्रिंटिंग प्रेस से कार्ये सी ये जितने भी होते हैं गुमने फिरने के शोकींग लोग कन्याराशी से आते हैं कन्याराशी एक बेहदी भावुक राशी होती है तो अब हम जानते हैं कि कन्याराशी व प्रियास कीजिए बहुत ही शुब समय आपका इंतजार कर रहा है कन्यराशी वाले हेल्थ के लिखास से कंधु में दर्द की सबस्या आपको आ सकती है आप बहुत ही महेंती और लगन से कारे करने वाले होते हैं कंधु का विशेश रूप से ध्यान रखे कुछ एक्सरसाइज कीजिए बीच वीच वीच वूट के ठहल लीजिए लगा तर कई घंटे आपकारे मत कीजिए कंध्या राशी वाले बच्चे जिनके एक्जान चल रहे हैं अपने साथ हरे रंग का पैन रखे हरे रंग के कबर चरहें अपनी कापी किताब उपर रात को सोते समय अपने सिरहाने एक कटोरी मूंग रखे और अगले दिन सुबह वो पंचियों को खाने के लिए दिए इससे इनको मानसिक रूम से बल प्राप्त होगा रिलेशनशिप की दृष्टी से देखे तो कंध्या राशी वाले इस महां घूमने का प्रग्राम बनाएगी है जीवन साथी के प्रती बहुती समर्पित लोग होते हैं ये अपनी जीवन साथी के साथ घूमने का प्रग्रा बहुत ही अच्छा समिमय रहेगा जैसा का सब जानते हैं कि गोभर का अफसर है ओली का महीना है तो अपने साथ सथ क्या लेकर जाएं। आप हरे रंगी साड़ी पहन कर जाएं जब भी गोभर के दोपलों की माला बनाकर लेकर इस बार जबाप खुली का देहन के लिए जाएं तो अपने साथ हरे रंग की मि प्याग मतना कर जाएं परमल की मिताई मों सब्राइएं उंधिक और आपके लिए बहुत ही शुव रहेगी और अंत में गुरी की इस जिंदगी में रौनक लेकर आए, उमंगे लेकर आए, खुश्या लेकर आए, धन्य वक्त.